नमस्कार दोस्तों दोस्तों आलू सबसे आम और एक महतपूर्ण सबजी में से एक है आलू को सबजियों का राजा भी कहा जाता है आलू की खासियत यहा है कि यह अन्य सबजियों के मुकाबले पैसों में सस्ता होता है और कई स्वास्थे लावों से लैस भी होता है सिर्फ भारत ही नहीं बलकि दुनिया भर में सबसे ज्यादा आलू का सेवन किया जाता है आलू के सेवन से पाचन में सुधार, हिरदय स्वास्ते को बढ़ावा देना, कॉलिस्ट्रॉल के स्तर को कम करना, रक्त शरकरा के स्तर को नियंद्रित करना, पॉलिस्प से बचाओ करना और कैंसर को रुकने में मदद मिलती है इसके लावा रक्टचाप को कम करता है, अनिंद्रा को कम करते हैं, प्रती रक्षा प्रनाली को मजबूत करते हैं, उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करते हैं, तरल संतुलन बनाय रखते हैं, तवजा की रक्षा करते हैं और आखों की देखभाल में सहाता करते हैं आलू में सभी महतपुन पोशक्ततू होते हैं। आज हम आपको बता रहे हैं कि आपको अपनी डाइट में आलू को क्यों शामिल करना चाहिए। डॉक्टर भी कहते हैं कि हर व्यक्ति को रोजाना कम से कम एक आलू का सेवन अवश्य करना चाहिए। स्वस्थे रक्त चाप को बनाय रखने के लिए कम सोडियम आहर आवश्यक है लेकिन पोटेशियम की उच मातरा भी समान रूप से महतपुन होती हैं पोटेशियम वासटुलेशन या रखत वाहिकाओं की चोडाई को पुशक्तातु जैसे कि पोटेशियम केल्सियम और मागनेशियम सभी आलु में भूमी का निभाता है यहां कई प्रकार के कैंसर को शिकाओं को डीने में उत परिवर्तन के कारण बनने से रोकता है फल और सब्जियों के साथ ही आलू भी हाई फाइबर स्त्रोथ है जो कोलेक्टरल कैंसर के जोखिम को कम करता है आलू में मौजुद विटामिन सी और क्वार करने में मदद करते हैं आलू में फाबर की महत्तपुन मातरा रकते में कोलेस्टरल के कुल मातर को कम करने में मदद करती है जिससे दिल की बिमारीयों में का खतरा लगब न के आपूर्ती, उमेगा 3 जैसे फैटी आशिड कुछ हरमोन और एम्यून एचिट पर निरभर करती है। आलू में यह सभी तत्व मौजूद होते हैं। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि आलू मस्तिस्क के लिए भी बहुत लाबकारी है। आलू मस्तिस्क को ठकने से रोकता है और आपको हर समय सत्तरक रखता है। तो दोस्तों आप एक आलू अपने द्यानिक आहर में अवश्य शामिल करें। तो इस वीडियों बस इतना ही दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो ग्यान वर्थक लगी हो और इसे कुछ जानकारी प्राप्त ही हो तो इसे लाइक और शेर करें। और हमारे सभी हेल्थ और ब्यूटी टिप्स को देखने के लिए हमारे सीट चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें। तो अगले एपिसोड बे एक नई जानकारी के साथ फिर से मिलता हूं दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार।